इस समय मैं बेगू सराय में हूँ और जो पटना से जो आबाजें उठी हैं अगले आम चुनाव को लेकर के बिधान सभाज चुनाव को लेकर के हम वहां से जो जद्यू के उपाध्यक्ष हैं उन्होंने जो कहा है सीट बटवारे को लेकर के जो एक बीजेपी के लिए एक रामलखन सिंग जी के यहां और रामलखन सिंग जी कि क्या प्रतिक्रिया आती है भाजपा की क्या प्रतिक्रिया आती है इस विसेप सेर आज प्रतिक्रिया पर प्रतिक्रिया चली आ रही है और जितना कठवंधन है और एंडिये के लोग हैं एंडिये के जितने साहभागी ह वह सब जादा से जादा उपयोग भाजपा का चाहते हैं और भाजपा को ही खाना चाहते हैं भाजपा को अब देखना है कि गटबंधन भी जरूरी है और भाजपा के अस्तित को बचाना भी जरूरी है तो दोनों तरफ से हमारे कुसल ने तिर तो काम कर रहे हैं और कुसलता क यह मतलब नहीं होता कि कभी उसमें सफलता दर सफलता मिलती है कभी-कभी उसमें थोड़ा सा अब रोध ही आता है लेकिन यह गटवंधन का दौर है गटवंधन का अपना धर्म है और गटवंधन को पूड़े गटवंधन को अपना धर्म निभाना चाहिए सबसे अहम सबाल सर यहां पर यह है कि जिस तरीके से जारखंड में भी भादपा को बड़ा जटका लगा है वहां सरकारे बदल चुकी है क्या इसका असर तो कहीं नहीं है गड़वंदन पर पढ़ रहा है इसका भी असर परेगा लेकिन है कि अभी एक धारा चल रही है और वह धारा है राश्चा बाद को मजबूत करने का रास्ट को मजबूत करने का लेकिन आज हमारे देश की बहुत संख्याबादी सिर्फ अपने तक सिमित्रा गई है या वो जाद का सोचती है या व्यक्ति और पडिवार उपसे उपर हो गया है और राष्टी नीचे चला गया राष्ट की प्रात्मिक्ता जब देंगे लोग और राष्ट की समस्या को आजपाई है लेकिन भाजपा अगर इसको दरजा दे रही है तो बड़ा भाई भी हो सकते हैं और बड़े भाई होने के नाते इनकी जिम्मेदारी भी बढ़ती है और बड़े भाई होकर छोटे बाई के एक नथ्खत छोटा भाई के रूप में काम करें यह अच्छा नहीं जी सर एक इस से थोड़ा सा अलग हटते हुए एक और सवाल बड़ा अहम सवाल है मैं आपने दर्सकों को बताना चाहूंगा कि ये बहुत गंभीर मसला है कि पुर्व महिला मुख मंत्री रावडी देवी अपनी बहु के साथ मारपिट करती है इसमें और इसस पर घृवार के तक कोई पर्तिक्रिया अभी तक नियाने hou कि दोरा है महिला कई महिला के दोरा हो रहा है और हमेसा जाधा महिला यी महिला पर परखार्य करती है यह आप जाधा देखते हैं पृूसों का उसमें साभागिता कम होती है महिलाओं की रभाईत आची होती है महिला अगर अपने बेटी और अगने पतोहूं में फर्क करना बंद कर देंगी तो यह अत्याचार समाप्त होने देगी और यह अत्याचार अभिरावरी जेवी जैसे भी हो सिक्षाकास्तर उनका या उनका अपना रहन सहन परिवारिक महावल जो भी हो लेकिन वो ब्रव मुख मंत्री हैं और उनको इतना जिम्मेदार होना चाहिए कि अपने पतोहूं को भी अपना दर्जा दे सके जी बात जो बेगू सराय में खास करके देखने को मिल गए है वो अध्यक्ष की चुनाव को लिए है जो जो नए अध्यक्ष सर बनाए गए है इसमें क्या लगता है मंत्री महोदे भी हैं आप भी मंतरी महोदय का पूरा साथ मिला था मंतरी महोदय ने साथ दिया है और उनका भी पसंद है उनकी भी अनुसंसा है ऐसे नहीं बना है कोई और संगठन भाजपा का भी है और संगठन जो हमारा मूल संगठन है और हमारे मंतरी महोदय सबों का इसमें समर्थन है लेकिन कुछ लोग जो समय के साथ आए आज की का समय और आज की राजनिती का दौर जो चल रहा है वो व्यक्ति परधान हो गया है इसलिए अपनी परधानता को पाने वाले लोग फ़रसा परिसान राज़त अगले पिद्धान सब्भा में कुछ पर रही है राज़त में क्या है कि सिर्फ एक ब्यक्ति ने क्या गल्टी की ब्यक्ति कितना इमांदार है कितना महान है कितना गेरा हुआ है ये लोग नहीं सोच रहे हैं उनके मतदाता को भी पता नहीं सोचना चाहिए कि देश है और देश में हिंदूत है और हिंदूत में एक जा बूठाचार को पहल करने के लिए जब गांगोत्री से गंगा सुद्ध चलेगी तो नीचे तक भी आएगी। लेकिन नीचे तक जो नदी नला है उसका बहाओ कितना गंदा है कितना साफ है गंदे पानी को उसमें साफ करके दूसरे काम में लाया जाएगा और साफ पानी को और साफ किया जाएगा नदी के तटकव साफ रखा जाएगा तो सुधता आएगी इसी तरह समाज में और राजन लगातार विधान सभा के चुनाओव में भाजपा को हार का मुझ देखना पर रहा है क्या कारण हो सकता है यह देखिए परिबर्तन का दोड़ है इस परिबर्तन में हर लोग पहले से त्यार नहीं होते हैं हर लोग उसमें अर्जस्ट नहीं कर पाता हैं लेकिन धिरे-धिरे के लिए अके लिए नहीं थी बल्कि समाज के लिए अके लिए थी समाज के लिए जो भाजपा कर रही है उसमें अर्भी लोग साथ नहीं दे रहे हैं विपक्ष गैर जिम्मेदार की भूंका नहीं भा रहा है एक तरफ समझे कि पाकिस्तान और राष्ट द्रोभ जो भी है investmus माड़ना हिंदोस्तान के सैनिकों के खिलाब वोलना पुलिस पर लाठी और गोली और क्या है कि प्थल वर सना यह सांति फ्रीय गाने प्रदर्शन दिखता है तो फिर हिंसा और अहिंसा क्या होता है हमें इसलिए अभी जो है तो भाजपा का भाजपा राश्रबाद के धारा को ला रही है जो अभी तक थी रहे हैं जादा पराकाष्ठा पर था और उसको बुलाने में परिवर्तर हमें सातोरा संगर्सील होता है संगर्स के बाद परिवर्तर आता है और थोड़ा उसमें सहना भी परता है और सहने के दो जब सत्ता की बात आती है तो अपरत्यासित हुआ और जब च्छत्रिय सत्ता का मेंने पिधान सभाओं का दौर आया तो थोड़ा सा उसमें सिमट गए लोग लेकिन इन लोगों को अगर देश के लिए काम है देश के लिए इमांदार तंत्र चाहिए बरस्टाचार से मुक्ति होगती निद्या बढ़ेगा तो यह आएगा बरस्टाचार की उमिध संको है। लेकिन है कि दुनिया पहले प्रस्टाचार से मुक्त हो जाए तो हम होगे, लेकिन दखना इह पड़े गा कि पहले हम कीतना बशटाचार से दूर हो रहे हैं तब दुनिया को हम की तरह पर अश्टाचार से दूर करने के लिए फ्रेर ना बहुन सकते हैं यह बेगु सराय की जनता का एक मान बराबर उठते रहता है लोहिया नगर में रेलवे अंडर पास को ले करके और पावर हाउस में एक अबर ब्रीज को ले करके यहां के सांसत मंत्री अस्तर के नेता है और काफ तो रेलवे में बहुत समाप्त हो रहा था और उसको जब हमको मेंटेन करना है तो इसको किराया बढ़ेगा तो जब खर्च बढ़ेगा तब नहों पाएगा अभी आप एक साथ चाहते हैं कि रेल का सबसी लाइन का दोहड़ी करने चर्ट फोर लें भी बन जाए लाइन और सब जगह मालगारी अलग से चले और पासेंजर का कभी कोई ट्रेन कहीं रूके नहीं किसी इस टॉपेज पर तो यह सकता है जितना चर्मराय हुआ था चर्मराती व्यवस्ता को खारा करने में समय तो थो थोड़ा लगड़ा और लगेगा और लगेगा तो अंडर पास की ज जोड़ा रहे हैं सब पूल बनेगा तो पिर ट्रेक भी होगा और पूरे देश का हर और इसमें जुरेगा बहुत-बहुत धन्यबाद सर आपका आपने अमारे लिए इतना किम्ती समय दिया इसके लिए आपको बहुत-धन्यबाद हम आप जनता की तरफ आने चाहते हैं जन रामलखन जी ने सीधे तोर पे असपस्ट कर दिया कि जो जिलाद्यक्ष क्या जो चुनाब हुआ उसमें बहुत अच्छा सहयोग मिला मंत्री महोदे से सांसत महोदे से इतना ही नहीं अस्थानिय मुद्दे पर भी जब मैंने बात किया तो एक आस्वासन नहीं बलकि आस्वा चुनावत को लेकर के बड़े सचेत और सतर्क सब्दों में बड़ा तारीफ करने योग सब्दों में उन्होंने जो जबाब दिया है वह बहुत ही सांदार भाजपा की का बड़ा भाई होना छोटा भाई होना का फर्क बता दिया है बहुत सांदार तरीके से इन्होंने इस इसी के साथ मैं पंकस भट बेगू सराय बीटी न्यूज बिहार बीहर